हेलो गाइस, तो आज हम शुरू करने वाले हैं आपके physical education and yoga यानी कि शारीरिक शिक्षा एवं योग। तो उससे रिलेटेड ये चैप्टर फोर है आपका, यानी कि चैप्टर फोर से रिलेटेड, यानी कि आपके जो physical education and yoga है उसका चैप्टर फोर। तो चैप्टर फोर का नाम है भारत के प्राचीनतम खेल। तो आइए हम जानते हैं इस वीडियो में भारत के प्राचीनतम खेल कितने प्रकार के हैं, ठीक है। तो ये video B A B S C B com fourth semester वालों के लिए है, जो इस बार 4th semester का co-curricular का पेपर देंगे, ये उनके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आप एग्जाम देने जा रहे हैं co-curricular का, तो एग्जाम देने से पहले इस वीडियो को देखें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, ठीक है। तो इस मतलब ये पेपर देना अनिवार्य है। यदि आप ये पेपर नहीं देंगे तो आप एग्जाम में नॉट क्वालिफाई यानी कि बैक लग सकता है आपके पेपर में। तो इसमें पहला क्वेश्चन दिया गया है, जुब्बा के निर्माता, जुम्बा के निर्माता अपना अब, व्यवसाय शुरू करने के लिए कहाँ गए थे? जुम्बा के निर्माता अपना व्यवसाय शुरू करने के लिए फ्लोरिडा में गए थे। ऑप्शन नंबर दस इसका राइट आंसर है। इसी के साथ बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। जुम्बा से आप एक घंटे में कितनी कैलोरी खपत कर सकते हैं? जुम्बा से आप एक घंटे में कितनी कैलोरी की खपत कर सकते हैं? तो 650 कैलोरी की खपत कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पर पुरुषों के लिए कबड्डी मैच का समय होता है, तो पुरुषों के लिए कबड्डी मैच का समय 40 मिनट का समय होता है, यानी कि आधा घंटा 10 मिनट का समय होता है पुरुषों के लिए कबड्डी मैच का समय। कबड्डी में लोना कि, कितने अंक होते हैं? कबड्डी में लोना के कितने अंक होते हैं? तो कबड्डी में लोना के 2 अंक होते हैं। ऑप्शन नंबर ब इसका राइट आंसर है। भारतीय कबड्डी महासंघ की स्थापना कब हुई थी? भारतीय कबड्डी महासंघ की स्थापना सन 1950 में हुई थी। ऑप्शन नंबर ब इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है, महाराष्ट्र एवं मध्य प्रदेश में कबड्डी को किस नाम से पुकारा जाता है? महाराष्ट्र एवं मध्य प्रदेश में कबड्डी को हुतुतुतु नाम के यानी कि हुतुतु नाम से पुकारा जाता है। ऑप्शन नंबर दस इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। कबड्डी खेलने के लिए माने कबड्डी में खेलने वाले खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? कबड्डी में खेलने वाले खिलाड़ियों की संख्या 7 होती है। ऑप्शन नंबर अ इसका राइट आंसर है। कबड्डी के मैदान का आकार कैसा होता है? कबड्डी के मैदान का आकार कैसा होता है? कबड्डी के मैदान का आकार आयताकार में होता है। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। खो खो मैच की एक पारी कितने मिनट की होती है? खो खो मैच की एक पारी कितने मिनट की होती है? 10 मिनट की होती है। खो खो मैच की एक पारी 10 मिनट को होती है। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। खो खो के मैदान का आकार कैसा होता है? खो खो के मैदान का आकार आयताकार होता है। ऑप्शन नंबर ब इसका राइट आंसर है। महिलाओं के लिए कबड्डी मैच का समय कितना होता है? महिलाओं के लिए कबड्डी मैच का समय आधा घंटा होता है। कितना? आधा घंटा। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा अगला क्वेश्चन दिया है, बक लाइन शब्दावली किस खेल से संबंधित है? बक लाइन शब्दावली किस खेल से संबंधित है? तो कबड्डी से संबंधित है। ऑप्शन नंबर दस इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
कबड्डी के मैदान में प्रकोष्ठ यानी कि लाबी की लंबाई होती है। कबड्डी के मैदान में प्रकोष्ठ लाबी की लंबाई यानी लाबी की चौड़ाई कितनी होती है? तो पाँच मीटर होती है। लाबी की चौड़ाई पाँच metre. Next question, kho kho team में खिलाड़ियों की संख्या होती है। तो खो खो टीम में खिलाड़ियों की संख्या नौ होती है। ऑप्शन नंबर दस इसका राइट आंसर है। कबड्डी के मैदान में केंद्रीय रेखा के यानी कि कबड्डी के मैदान में केंद्रीय रेखा से स्पर्श रेखा की दूरी कितनी होती है? केंद्रीय रेखा से स्पर्श रेखा की दूरी three point two five metre होती है, यानी कि सवा तीन मीटर। ऑप्शन नंबर ब इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। महाभारत काल में कबड्डी को किस नाम से जाना जाता था? महाभारत यानी कि महाभारत के समय में कबड्डी को किस नाम से जाना जाता था? देवताओं के समय में एक तरह से कह सकते हैं कबड्डी को किस नाम से जाना जाता था? एक श्वास के नाम से जाना जाता था। ऑप्शन नंबर क्या है? ब इसका राइट आंसर है। खो खो पोल यानी खो खो पोल की ऊंचाई जमीन से ऊपर कितनी होती है? खो खो पोल की ऊंचाई जमीन से ऊपर कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर है वन पॉइंट ट्वेंटी मीटर होती है, यानी कि one point two zero metre. Option number दस इसका राइट आंसर है। कबड्डी के मैदान पुरुष का आकार कैसा होता है? कबड्डी के मैदान यानी पुरुष का आकार होता है बारह पॉइंट फाइव इंटू दस मीटर होता है। इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर अ इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। कबड्डी में बोनस के अंक होते हैं, तो कबड्डी में बोनस के एक अंक होते हैं। ऑप्शन नंबर अ इसका राइट आंसर है। खो खो में खो खो में स्वतंत्र क्षेत्र की चौड़ाई होती है। खो खो में स्वतंत्र क्षेत्र की चौड़ाई two point seven five metre होती है। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। खो खो खेल क्षेत्र की केंद्रीय वीथिका खो खो खेल क्षेत्र की केंद्रीय वीथिका की चौड़ाई होती है तो कितनी होती है? तीस सेंटीमीटर होती है। ऑप्शन नंबर क्या है? स इसका राइट आंसर है। खो खो टीम में अतिरिक्त खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? खो खो टीम में अतिरिक्त खिलाड़ियों की संख्या तीन होती है। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। खो खो के मैदान की माप यानी कि लंबाई और चौड़ाई होती है। खो खो के मैदान की माप यानी लंबाई और चौड़ाई कितनी होती है? तो लंबाई उनतीस मीटर और चौड़ाई सोलह मीटर होती है। ऑप्शन नंबर ब इसका राइट आंसर है। मनोरंजन क्या है? मनोरंजन क्या है? तो शारीरिक शिक्षा का एक अंग है। मनोरंजन क्या है? शारीरिक शिक्षा का एक अंग है। ऑप्शन नंबर ब इसका राइट आंसर है। खो खो में क्रॉस लाइन की लंबाई व चौड़ाई होती है। खो खो में क्रॉस लाइन की लंबाई व चौड़ाई कितनी होती है? तो लंबाई तेईस पॉइंट फाइव जीरो मीटर और चौड़ाई तीस सेंटीमीटर होती है। ऑप्शन नंबर क्या है? द इसका राइट आंसर है।
खो खो का खेल प्रारंभ होने पर खेल यानी कि खो खो का खेल प्रारंभ होने पर खेल क्षेत्र में कितने खिलाड़ी होते हैं? खेल क्षेत्र में कितने खिलाड़ी होते हैं? तीन होते हैं। ऑप्शन नंबर अ इसका राइट आंसर है। खो खो खेल का जन्मदाता देश यानी कौन, यानी खो खो खेल का जन्मदाता देश है तो कौन है? भारत है। ऑप्शन नंबर ब इसका राइट आंसर है। आगे क्वेश्चन, दैनिक जिम्मेदारियों को वहन करने के लिए तरोताजा रखता है तो कौन रखता है? मनोरंजन। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। मनोरंजन का क्या महत्व है? मनोरंजन का क्या महत्व है? तो दिए गए सभी चीज़ें मनोरंजन के महत्व है। ऑप्शन नंबर दस इसका राइट आंसर है। मनोरंजन फुर्सत के समय में मानवीय हितों का विस्तार है, यह कथन किसका है? तो यह कथन जोराल्ड बी रिटेल यह जोराल्ड बी रिटजे राइल्ड का है। ऑप्शन नंबर ब इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। मनोरंजन का क्षेत्र है तो इनमें से कौन मनोरंजन मनोरंजन का क्षेत्र है? तो दिए गए सभी कथन मनोरंजन के क्षेत्र हैं। ऑप्शन नंबर दस इसका राइट आंसर है। मनोरंजन का अर्थ है तो मनोरंजन का क्या अर्थ है? तो पुनः निर्माण। ऑप्शन नंबर क्या है? और इसका राइट आंसर है। मनोरंजन का अर्थ है पुनः निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मनोरंजन का क्या महत्व है? तो मनोरंजन का क्या महत्व है? तो थकान दूर करना, शारीरिक विकास और आत्म सुख, ये क्या है? मनोरंजन का महत्व है। ऑप्शन नंबर दस इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? दो प्रकार के जुम्बा के नाम है तो इनमें से कौन दो प्रकार के जुम्बा के नाम है? तो फिटनेस और टोनिंग, ये क्या है? जुम्बा जुम्बा के नाम है। ऑप्शन नंबर अ इसका राइट आंसर है। लोना शब्द किस खेल से जुड़ा है? लोना खेल कबड्डी से जुड़ा है। ऑप्शन नंबर अ इसका राइट आंसर है। मनोरंजन क्रियाएं किस पर निर्भर करती हैं? तो मनोरंजन क्रियाएं परिवार की रुचि पर और आनंद की प्राप्ति पर निर्भर करती है। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। हमारा अगला क्वेश्चन क्या दिया है? हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोरंजन का मूल आधार क्या है? तो मनोरंजन का मूल आधार संतुष्टि है। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। खाली समय के दौरान स्वयं को स्वेच्छा से व्यस्त रखना, प्राथमिक रूप से इसे आनंद प्राप्ति हेतु संतुष्टि के दौरान प्रेरित करना, यह कथन किसका है? तो यह कथन मेयर और ब्राइटविल का है। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। मनोरंजन है तो मनोरंजन क्या है? समाज की आवश्यकता है। ऑप्शन नंबर अ इसका राइट आंसर है। मनोरंजन का उद्देश्य क्या है? तो मनोरंजन का उद्देश्य शारीरिक विकास, मानसिक विकास और सामाजिक विकास। ऑप्शन नंबर दस इसका राइट आंसर है। कबड्डी टीम में अतिरिक्त खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? कबड्डी टीम में अतिरिक्त खिलाड़ियों की संख्या पाँच होती है। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है।
कबड्डी के मैदान में अंतिम रेखा से बोनस लाइन की दूरी कितनी होती है? तो 1.50 मीटर्स होती है। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। कबड्डी खेल का उद्भव किस देश से हुआ? कबड्डी खेल का उद्भव भारत से हुआ। ऑप्शन नंबर ब इसका राइट आंसर है। बच्चों के मनोरंजन का सही एवं उत्तम माध्यम क्या है? बच्चों के मनोरंजन का सही एवं उत्तम माध्यम शारीरिक क्रियाएं हैं। ऑप्शन नंबर अ इसका राइट आंसर है। मनोरंजन में महत्वपूर्ण है तो खुशी, समय और संतोष, ये क्या है? मनोरंजन में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है। ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। कठिन परिश्रम के बाद मनोरंजन क्या देता है? कठिन परिश्रम के बाद यानी ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करने के बाद मनोरंजन करना क्या होता है? विश्राम, संतोष और आनंद। ऑप्शन नंबर दस इसका राइट आंसर है। मनोरंजन का क्या उद्देश्य है? तो व्यक्तित्व का विकास और आनंद की प्राप्ति, यह क्या है? मनोरंजन का उद्देश्य है यानी लक्ष्य है। ऑप्शन नंबर क्या है? स इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोरंजन क्या है? तनाव से मुक्ति। ऑप्शन नंबर ब इसका राइट आंसर है। कौन सा मनोरंजन उपचार में सहायक होता है? संगीत, यह मनोरंजन उपचार में सहायक होता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर स सही है। मनोरंजन की क्या विशेषता है? तो मनोरंजन की लचीलापन, उद्देश्यपूर्ण खाली समय का दुरुपयोग, यह क्या है? मनोरंजन का विशेषता है। तो यह कथन ऑप्शन नंबर दस इसका सही आंसर है। मनोरंजन की प्रमुख विशेषता क्या है? सृजनात्मक। मनोरंजन की प्रमुख विशेषता सृजनात्मक। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। मनोरंजन में महत्वपूर्ण है। मनोरंजन में क्या महत्वपूर्ण है? तो उपयुक्त में से सभी महत्वपूर्ण है। आनंद, रचनात्मक और आत्मसंतोष, ये क्या है? मनोरंजन में महत्वपूर्ण है। इसका ऑप्शन नंबर दस इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? मनोरंजन एक प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति स्वेच्छा से व्यस्त होता है क्योंकि व्यक्ति को उसमें व्यक्तिगत खुशी एवं संतोष मिलता है। यह कथन किसका है? तो यह कथन जे डी बटलर का है। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। मनोरंजन अवकाश के समय की एक ऐसी क्रिया है जो समाज द्वारा मान्य होती है और जिसमें स्वेच्छा से भाग लेने वाले व्यक्ति को तुरंत स्थायी आनंद की प्राप्ति होती है। यह परिभाषा किसकी है? तो यह परिभाषा हंसिन के है। किसकी है? यह परिभाषा हचिनसन की है। ऑप्शन नंबर दस इसका सही आंसर है। सामुदायिक मनोरंजन है तो रामलीला, दंगल और मेला, यह क्या है? सामुदायिक मनोरंजन है। शारीरिक शिक्षा एवं खेलकूद में मनोरंजन का महत्व है। शारीरिक शिक्षा एवं खेलकूद में मनोरंजन का क्या महत्व है? शारीरिक, सामाजिक और मानसिक विकास। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। मनोरंजन के रिक्रिएशन का लैटिन अर्थ क्या है? मनोरंजन के रिक्रिएशन का लैटिन का अर्थ है पुनः निर्माण करने वाला। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है।
सबसे कम खर्चीली मनोरंजन क्रिया कौन सी है? सबसे कम खर्चीली मनोरंजन क्रिया क्या है? प्रातःकाल सैर। ऑप्शन नंबर ब इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। किसी व्यक्ति के लिए मनोरंजन आवश्यक है क्योंकि यह तनाव को दूर करता है, आत्मसंतुष्टि प्रदान करता है, खाली समय का सदुपयोग होता है। तो ऑप्शन नंबर दस इसका सही आंसर है। कौन सी अंत सदन मनोरंजन क्रिया है? कौन सी अंत सदन मनोरंजन क्रिया है? तो शतरंज। ऑप्शन नंबर क्या है? अ इसका सही आंसर है। मनोरंजन क्रियाएं सहायक होती हैं, तो मनोरंजन क्रिया सहायक होती हैं शारीरिक विकास में और मानसिक विकास में। तो ऑप्शन नंबर स इसका सही आंसर है। तो अभी तक जिन लोगों ने हमारा वीडियो नहीं देखा है तो जाकर वीडियो को देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मनोरंजन का आधुनिक उपकरण क्या है? मनोरंजन का आधुनिक उपकरण कंप्यूटर है। क्या है? ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। जुम्बा का आनंद कौन ले सकता है? जुम्बा का आनंद कौन ले सकता है? प्रत्येक व्यक्ति। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। मनोरंजन का लक्ष्य क्या है? मनोरंजन का लक्ष्य क्या है? तो उपयुक्त में से सभी क्या है? मनोरंजन का लक्ष्य है। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। भारत में मनोरंजन अभियान को किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो भारत में मनोरंजन का अभियान जी डी सोधी के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। मनोरंजन क्रियाएं कितने प्रकार की होती हैं? तो मनोरंजन क्रियाएं दो प्रकार की होती हैं। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। मनोरंजन प्रक्रिया किसकी ओर ले जाती है? मनोरंजन प्रक्रिया प्रसन्नता की ओर ले जाती है। ऑप्शन नंबर स इसका सही आंसर है। मनोरंजन प्रदान करने वाली संस्था है, तो मनोरंजन प्रदान करने वाली संस्था कौन है? उपयुक्त में से सभी हैं। फिटनेस कक्ष, फिटनेस केंद्र और एरोबिक केंद्र। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। रिक्रिएशन शब्द किस शब्द से बना है? रिक्रिएशन शब्द किस शब्द से बना है? रिक्रिएट शब्द से बना है। ऑप्शन नंबर ब इसका राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा अवकाश आधारित मनोरंजन गतिविधि का उदाहरण नहीं है? तो कौन नहीं है? राफ्टिंग। ऑप्शन नंबर क्या है? ब इसका राइट आंसर है। मनोरंजन के आयोजन में सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है? तो मनोरंजन के आयोजन में सबसे महत्वपूर्ण कारक नियोजन, सामग्री और नेतृत्व और सुविधाएं। तो इनमें से कौन है मनोरंजन के आयोजन में सबसे महत्वपूर्ण कारक? सुविधाएं हैं। ऑप्शन नंबर दस इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से कौन सा प्राचीनतम भारतीय खेल नहीं है? निम्न में से कौन सा प्राचीनतम भारतीय खेल नहीं है? तो हॉकी, यह भारत का प्राचीनतम खेल नहीं है। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अभी तक जिन लोगों ने चैनल को शेयर नहीं किया है अपने दोस्तों के साथ, तो दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो को नहीं देखें तो वीडियो को देखें। पारंपरिक भारतीय खेलों का मुख्य उद्देश्य क्या है? पारंपरिक भारतीय खेलों का मुख्य उद्देश्य है मनोरंजन करना। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। इंडोर पारंपरिक खेल कौन सा है? इंडोर पारंपरिक खेल इनमें से कोई नहीं है। ऑप्शन नंबर दस इसका सही आंसर है।
कंचे के खेल की विशेषता है। कंचे के खेल की क्या विशेषता है? मितव्ययी, समय सीमा की पाबंदी न होना, कोई निश्चित समय न होना। ऑप्शन नंबर द क्या है इसका राइट आंसर है। गिल्ली डंडा की उत्पत्ति मानी जाती है। गिल्ली डंडा की उत्पत्ति मानी जाती है, कब से मानी जाती है? लगभग 2500 ईसा पूर्व से गिल्ली डंडा की शुरुआत हुई थी। ऑप्शन नंबर क्या है? स इसका राइट आंसर है। गुट्टा है, गुट्टा क्या है? गुट्टा आम भारतीय पारस्परिक खेल है। क्या है? गुट्टा एक आम भारतीय पारस्परिक खेल है। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। गिल्ली डंडा में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? गिल्ली डंडा में खिलाड़ियों की संख्या कितनी है? कोई सीमा निर्धारित नहीं है। ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर है। राष्ट्रीय मनोरंजन नीति बनाई गई थी, तो राष्ट्रीय मनोरंजन नीति सन उन्नीस सौ इक्यानवे में बनाई गई थी। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। पारस्परिक खेलों का महत्वपूर्ण स्थान है क्योंकि ये मस्तिष्क को मजबूत करते हैं, कम संस्थानों में पूर्ण मनोरंजन करते हैं, समाजीकरण में सहायता करते हैं। ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। एरोबिक व्यायाम निम्न में से किस रोग के जोखिम को कम करने में मदद करता है? कौन से उपयुक्त में से सभी? हृदय रोग, मधुमेह और कैंसर। ग्रामीण क्षेत्रों में सबसे अधिक प्रचलित मनोरंजन की क्रिया कौन है? ग्रामीण क्षेत्रों में सबसे अधिक प्रचलित मनोरंजन की क्रिया मेला है। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। मनोरंजन शब्द किस भाषा के दो शब्दों का योग है? मनोरंजन शब्द किस भाषा के दो शब्दों का योग है? तो इसका राइट आंसर है लैटिन। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? खेल की विशेषताएं हैं, तो इनमें से खेल की कौन सी विशेषताएं हैं? तो उपयुक्त में से सभी क्या हैं? खेल की विशेषताएं हैं। ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर है। मनोरंजन के प्रत्यक्ष सिद्धांत हैं, तो इनमें से कौन मनोरंजन के प्रत्यक्ष सिद्धांत है? तो दिए गए सभी क्या हैं? मनोरंजन के प्रत्यक्ष सिद्धांत हैं। ऑप्शन नंबर अ, ब और स उपयुक्त में से सभी। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। खेल में प्रयोग होने वाले शब्द जिनका अर्थ एक हो, खेल में प्रयोग होने वाले शब्द जिनका अर्थ एक हो क्या है? प्ले, गेम और स्पोर्ट्स। ऑप्शन नंबर क्या है? द इसका राइट आंसर है। मनोरंजन के दो शब्द मन प्लस रंजन का अर्थ है। मनोरंजन के दो शब्द जिनका मन प्लस रंजन का अर्थ है, तो क्या है? मन को आनंदित करने वाली क्रिया। मन को आनंदित करने वाली क्रिया। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। मनोरंजन के उद्देश्य हैं, तो दिए गए सभी क्या है? मनोरंजन के उद्देश्य हैं। ऑप्शन नंबर द इसका सही आंसर है। मनोरंजन के अप्रत्यक्ष सिद्धांत हैं, तो इनमें से कौन मनोरंजन के अप्रत्यक्ष सिद्धांत हैं? तो दिए गए सभी क्या हैं? मनोरंजन के अप्रत्यक्ष सिद्धांत हैं। ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
आगे क्वेश्चन में दिया है, प्राचीन काल में भारतवर्ष में मनोरंजन का वर्णन किन ग्रंथों में मिलता है? तो किन ग्रंथों में मिलता है? रामायण, वाल्मीकि और महाभारत में मिलता है। आगे क्वेश्चन क्या है? मनोरंजन के अच्छे कार्यक्रम नियोजन के गुण हैं। तो कौन है? दिए गए सभी क्या हैं? मनोरंजन के अच्छे कार्यक्रम के नियोजन के गुण है। ऑप्शन नंबर दस इसका राइट आंसर है। खेल सहायक होते हैं, खेल सहायक होते हैं संस्कृति की समृद्धि में खेल सहायक होते हैं। ऑप्शन नंबर अ इसका राइट आंसर है। गिल्ली डंडा में किसकी आवश्यकता होती है? गिल्ली डंडा में किसकी आवश्यकता होती है? दो छड़ियों की आवश्यकता होती है। ऑप्शन नंबर क्या है? अ इसका राइट आंसर है। गुट्टे में प्रयुक्त होते हैं, गुट्टे में क्या प्रयुक्त होते हैं? पत्थर के टुकड़े। गुट्टे में प्रयुक्त होते हैं पत्थर के टुकड़े। ऑप्शन नंबर क्या है? अ इसका राइट आंसर है। पारंपरिक भारतीय खेलों को क्या कहा जाता है? पारंपरिक भारतीय खेलों को क्या कहा जाता है? आंचलिक खेल कहा जाता है। ऑप्शन नंबर क्या है? ब इसका सही आंसर है। प्राचीन भारतीय खेल है तो इनमें से कौन प्राचीन भारतीय खेल है? गिल्ली डंडा, कंचे, गुट्टे, उपयुक्त में से सभी। मनोरंजन आनंद में निहित होता है। मनोरंजन आनंद में निहित होता है, समूह में शामिल होकर आनंद उठाना। ऑप्शन नंबर क्या है? और इसका सही आंसर है। मनोरंजन के आधुनिक साधन है। मनोरंजन के आधुनिक साधन क्या है? कंप्यूटर, मोबाइल फोन और B D B C D A D B D. Option number क्या है? द इसका राइट आंसर है। प्राचीन खेलों में विलुप्त होने का कारण है उपयुक्त में से सभी। ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर है। मनोरंजन का सबसे उत्तम प्रकार है तो कौन है? बाह्य सदन सक्रिय मनोरंजन। बाह्य सदन सक्रिय मनोरंजन यह मनोरंजन का सबसे उत्तम प्रकार है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। मनोरंजन की विशेषताएं हैं तो दिए गए सभी क्या हैं? मनोरंजन की विशेषताएं हैं। ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर है। जुब्बा यानी कि जुम्मा व्यायाम है। जुम्मा व्यायाम क्या है? वजन कम करता है, तनाव को कम करता है। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। मनोरंजन में किसकी अवधारणा सम्मिलित है? तो मनोरंजन में सभी की अवधारणा सम्मिलित है। ऑप्शन नंबर क्या है? द इसका राइट आंसर है। फिट इंडिया अभियान की शुरुआत कब हुई थी? फिट इंडिया अभियान की शुरुआत उनतीस अगस्त 2019 को हुई थी। फिट इंडिया अभियान की शुरुआत उनतीस अगस्त 2019 को हुई थी। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन दिया है, भारत में फिट इंडिया अभियान का उद्घाटन कहाँ हुआ था? भारत में फिट इंडिया अभियान का उद्घाटन कहाँ हुआ था? तो नई दिल्ली में। ऑप्शन नंबर अ इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। फिट इंडिया अभियान के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? फिट इंडिया अभियान के ब्रांड एम्बेसडर एम्बेसडर कौन है? तो इसका राइट आंसर सोनू सूद है। ऑप्शन नंबर ब इसका राइट आंसर है। फिट का अर्थ होता है आवृत्ति तीव्रता समय। फिट का अर्थ होता है आवृत्ति तीव्रता समय। ऑप्शन नंबर ब इसका राइट आंसर है। भारत में फिट इंडिया अभियान का शुभारंभ किसने किया था? भारत में फिट इंडिया अभियान का शुरुआत किसने किया था? नरेंद्र मोदी। ऑप्शन नंबर क्या है? ब इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
तो हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है, फिट इंडिया अभियान में लोगों को फिट रहने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए किस आयोजन पर बल दिया गया था? तो दिए गए सभी आयोजन पर बल दिया गया था। ऑप्शन नंबर क्या है? द इसका राइट आंसर है। सप्ताह में कितनी बार एरोबिक्स करना चाहिए? सप्ताह में कितनी बार एरोबिक्स करना चाहिए? एक से चार। ऑप्शन नंबर क्या है? स इसका राइट आंसर है। एरोबिक्स के लिए वार्म अप गतिविधियां कितने समय की होनी चाहिए? एरोबिक्स के लिए वार्म अप गतिविधियां कितने समय की होनी चाहिए? तो पाँच से दस मिनट की होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर स इसका राइट आंसर है। आगे क्वेश्चन दिया है, भारत का राष्ट्रीय खेल दिवस प्रत्येक उन्नीस, भारत का राष्ट्रीय खेल दिवस प्रत्येक वर्ष उनतीस अगस्त को की जयंती पर मनाया जाता है। किसकी जयंती पर मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर है मेजर ध्यानचंद की जयंती पर मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर द क्या है? इसका सही आंसर है। जुम्मा फिटनेस का अर्थ है, जुम्मा फिटनेस का अर्थ क्या है? तो जुम्मा फिटनेस का अर्थ है एक लैटिन प्रेरित नृत्य फिटनेस कार्यक्रम। ऑप्शन नंबर अ इसका सही आंसर है। पढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। जुम्मा कैसे एवं किसके द्वारा बनाया गया था? जुम्मा यानी कि जुम्बा कैसे एवं किसके द्वारा बनाया गया था? तो संयोगवश अल्बर्टो पेरेज के द्वारा बनाया गया था। ऑप्शन नंबर क्या है? ब इसका सही आंसर है। खेल एवं स्वैच्छिक और आत्मकेंद्रित, खेल एवं स्वैच्छिक और आत्मकेंद्रित क्रिया है, किसका कथन है? यह कथ, किसका कथन है? यह स्टर्न का कथन है। तो I hope ये महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके physical education and yoga यानी कि शारीरिक शिक्षा एवं योग से रिलेटेड आपके B A B S C B com fourth semester वालों के लिए है। को सर्कुलर का पेपर होगा आपका physical education and yoga का। तो ध्यान से वीडियो को देखेगा और ये वीडियो लास्ट वीडियो है आपके एग्जाम के लिए। तो जिन लोगों ने अभी इसके पहले का वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो को जाकर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आने वाले जो नए नए वीडियो का अपडेट्स है आपको सबसे पहले मिलेगा। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं आपसे।